और कैसे है आप सब? आप सबका मेरा चैनल cook with kulsome में फिर से स्वागत है। तो आज हम बनाने वाले हैं egg lababdar. तो उसके लिए सब मैंने कढ़ाई को गर्म कर लिया, उसमें दो बड़े चम्मच ऑयल ले लिया है और कुछ इलायची और लौंग डाल के उसको अच्छे से उसके जो खुशबू है उसको ऑयल में एब्जॉर्ब होने तक हम उसमें थोड़ा सा फ्राई करेंगे। उसके बाद मैंने यहाँ पर दो अनियन लिए हैं, बड़े साइज़ का दो अनियन लिए हैं और कुछ हरी मिर्ची लिए हैं। अनियन को मैंने चॉप कर लिया है, आप चाहे तो इसको पेस्ट करके भी डाल सकते हैं। तो इसको हमें सॉफ्ट होने तक इसको फ्राई करेंगे। इसको हमें गोल्डन ब्राउन बिल्कुल नहीं करना है, सॉफ्ट होने तक ही इसको फ्राई करेंगे। उसके बाद हम इसमें हमारा जो टमाटर है उसको ऐड करेंगे। टमाटर का प्यूरी भी डाल सकते हैं, लेकिन मैंने चॉप करके डाले हैं। तो इसको मिक्स कर लेंगे। उसके बाद हम इसमें अदरक लहसुन भी थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे ताकि इसका कच्चा स्मेल जो है वो निकल जाए और यह टमाटर भी हमारा भुन जाएगा। तो एक ही साथ दोनों काम हो जाएगा। तो हम अभी इसी स्टेज पर ही हम इसमें, अभी ही हम इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट जो है एक चम्मच ऐड करेंगे और इसको अच्छे से थोड़ा सा भूनेंगे। उसके बाद हम इसको टमाटर के साथ भूनने देंगे ताकि इसका कच्चा स्मेल जो अच्छे से ख़त्म हो जाए। बाकी मसाला हम बाद में ऐड करेंगे। तो इसको थोड़ी देर के लिए कवर कर देते हैं और फ्लेम को लो टू मीडियम कर देंगे। तो हमारा टमाटर जो है वो कुक हो चुका है, गल चुका है लगभग। तो अभी इसमें हम हमारे जो है पाउडर मसाले उसको सारे ऐड कर लेंगे। तो one teaspoon half teaspoon मैंने हल्दी पाउडर लिया है और वन टीस्पून मैंने जीरा पाउडर, हाफ़ टी स्पून धनिया पाउडर, हाफ़ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर और कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर मैंने एक टीस्पून लिया है। उससे कलर काफ़ी अच्छा आता है। तो सब सब जो भी कोई भी सब्ज़ी बनाए तो उसमें कलर अच्छा आए ना तो खाने का भूख जो है वो दुगनी हो जाती है। इसलिए इसमें लाल मिर्च पाउडर डालेंगे तो कलर काफ़ी अच्छा आती है। थोड़ा सा पानी ऐड किया मैंने और इसको थोड़ी देर के लिए हम कवर कर देंगे ताकि थोड़ा सा अच्छे से कुक हो जाए और भी सेपरेट हो जाए। तो उससे पहले मैं यहाँ पर स्वाद अनुसार नमक डाल दूँगी, तो नमक मैंने नहीं डाले थे। तो फ्लेम को लो कर देंगे और ऑयल सेपरेट होने तक इसको अच्छे से भून लेंगे। तो आप देख पा रहे होंगे ऑयल इसका बिल्कुल सेपरेट हो चुका है और टमाटर भी हमारे गल चुके हैं। तो इसमें हमें पानी और ऐड करना है। थोड़ा सा पानी ऐड किया मैंने अभी, थोड़ा और पानी ऐड करेंगे हम इसमें। तो ये मलाई डाली है मैंने, ये ऑप्शनल है, ज़रूरी नहीं है, लेकिन मैंने डाली क्योंकि इससे काफ़ी अच्छा स्वाद आता है और खाना में एक अच्छ, एक मिठास सी आ जाती है, तो इसलिए मैंने इसको डाला है। इसको चाहे तो आप स्किप भी कर सकते हैं।
अब हम इसमें डालेंगे कसूरी मेथी। तो एक चम्मच मैंने कसूरी मेथी लिया है, एक छोटा टीस्पून कसूरी मेथी लिया, उसको क्रश करके डाल दिया। और थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे इसमें, ज़्यादा पानी नहीं चाहिए। तो इसको कवर कर देंगे और इसको खौलने देंगे। तो इतना पानी तो हमें नहीं चाहिए, थोड़ा सा और कम कर लेंगे हम इसको। तो उसके थोड़ी देर और पकाएंगे। तो अब ठीक है। तो इसमें हम अपना गरम मसाला ऐड करेंगे। आप चाहे तो मीट मसाला भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन गरम मसाला डाला है मैंने। और इसमें एक एक करके मैं जितने अंडे लिए हैं और सबको एक एक करके थोड़ी थोड़ी दूरी पे हम डालेंगे। एक साथ लगा कर नहीं डालना है हमें, थोड़ी थोड़ी दूरी पे डालना है। अब देख पा रहे होंगे मैं कैसे डाल रही हूँ, तो बिल्कुल ऐसे ही डालना है। और बिल्कुल हल्के हाथ से डालना है। और ध्यान रहे इस टाइम पे फ्लेम बिल्कुल लो पे रखना है। और अंडे पे मैंने थोड़ा सा नमक डाल दिया है, थोड़ा सा भुना हुआ जीरा और थोड़ी सी लाल मिर्च डालेंगे। आप चाहे तो काली मिर्च का पाउडर भी डाल सकते हैं। और इसमें थोड़ा सा फ्रेश धनिया पत्ता से ऊपर से डालेंगे और उसको फिर से लीड लगा करके हम इसको पंद्रह से दस से पंद्रह मिनट तक हम इसको लो फ्लेम पे पकाएंगे। ज़्यादा से ज़्यादा ज़्यादा हम इसको बीस मिनट तक पकाएंगे, इससे ज़्यादा नहीं पकाएंगे। उसके बाद आप देख सकते हैं कलर, वाह, तो लग रहा है ना काफ़ी मज़ेदार। तो दिखने में जितने मज़ेदार है, खाने में उससे भी कहीं गुना ज़्यादा मज़ेदार है। आप भी इसे को बनाइए और ट्राई करिए और मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं आपको कैसा लगा। और अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, बाय।